हाय गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल, आदाब, नमस्कार, वनक्कम। और uh, कल से एक टॉपिक बहुत ही चर्चा में है, हालाँकि बहुत ही दुखद खबर uh, थी और है। जैसे कि मैंने बताया कि मशहूर एक मॉडल और एक्ट्रेस बॉलीवुड की पूनम पांडे, जो एक ऑलरेडी कंट्रोवर्शियल फिगर थी, बताया ये जा रहा है कि उनका देहांत हो गया और सर्वाइकल कैंसर की वजह से उनकी डेथ हुई। मैंने भी कल इस पर एक वीडियो बनाया था, लेकिन बाद में आ, मुझे भी लगा कुछ चीज़ें ऐसी कि जो आ, कुछ संदेह के घेरे में लेकर जाती हैं इस मौत के कारण को। मैं हालांकि एक डॉक्टर हूँ और कोई खोजी पत्रकार नहीं हूँ, और लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि मेरा जितना अच्छे ढंग से मैं बता सकता हूँ शायद ही कोई बता पाए। रीज़न ये कि अगर किसी को कैंसर होता है तो क्या वो एक दो दिन में उनकी डेथ हो जाती है? जी नहीं, ये बहुत ही रेयर से रेयर केस होगा कि आज आपको कैंसर पता चलता है और अगले दिन आपकी डेथ हो जाए पेशेंट की। ये बहुत रेयर है। ये कोई हार्ट अटैक नहीं है कि सीधा हार्ट अटैक हुआ और गया, सडन डेथ हो गई, क्योंकि कैंसर में ऐसा नहीं होता है जनरली। चाहे भले ही एक हफ्ता लगता, दस दिन लगते, एक महीना लगता, एक साल लगता, दो साल लगते, सडन डेथ कैंसर में अगर होगी तो किस वजह से होगी वो भी बताऊंगा, वो भी बताऊंगा कि किस वजह से कैंसर में भी डेथ हो सकती है, लेकिन रेयर से रेयरेस्ट केसेस में, ठीक है। लेकिन यहाँ पे सबसे बड़ी बात यह है कि वो 31 जनवरी को जो मुझे पता चला है और जो मैंने सर्च करी है, हो सकता है मैं, मैं इसकी पुष्टि नहीं करता हूँ इन सब चीज़ों की, क्योंकि मैं नेट पे ही सर्च कर रहा हूँ कि 31 जनवरी को वो अपने बॉडीगार्ड के साथ थी और कोई मिस्टर खान करके हैं, और अगर 31 जनवरी को वो थी और 2 तारीख को ये डेथ की खबर आ जाती है तो सर्वाइकल कैंसर से बताया जा रहा है डेथ हुई है, तो भाई पहली चीज़ तो ये डेथ कंफर्म है, है ना, कोई ऐसा मजाक ना हो और ना ही होना चाहिए, तो ये मान के चलता है कि ये डेथ हो चुकी है, ठीक है। दूसरी चीज़, अगर ये डेथ हुई है तो सर्वाइकल कैंसर से या तो पेशेंट को पहले से पता हो, कई महीनों से उसको पता हो और वो बता ना रही हो कि उसको कैंसर हो चुका है। इतना स्ट्रांग पर्सनैलिटी कि जिसको पता हो और वो दो दिन पहले फोटो शूट करा रहा है या तीन दिन पहले पब्लिक में घूम रहा है, ये बहुत अजीब सी बात है, बहुत ही अजीब सी बात है और इसके लिए बहुत बड़ा जिगरा चाहिए। और अगर आपको ट्रीटमेंट चल रहा है, ट्रीटमेंट क्या होता है, रेडियोथेरेपी, कीमोथेरेपी, सर्जरी, इस तरह से पेशेंट घूम नहीं सकता। मुझे नहीं लगता, उनको देख के नहीं लगता कि इनकी कोई रेडियोथेरेपी या कीमोथेरेपी चल रही थी। और अगर चल रही थी तो आप पब्लिक में कैसे अपीयरेंस दे सकते हैं? आप तो घर पे होंगे, आप तो रेस्ट पे होंगे, और आपका पूरा जो एक कैंसर के पेशेंट में वजन कम हो जाता है, उनका खाना पीना बंद हो जाता है, वो चल भी नहीं पाते, उठ नहीं पाते कीमोथेरेपी के बाद और इवन रेडिएशन के बाद, बाल्डनेस हो जाती है, बाल गायब हो जाते हैं। यहाँ पे एक दिन मुझ-, इसीलिए मुझे नहीं लगता कि इस पेशेंट को, पूनम पांडे को पहले से सर्वाइकल कैंसर रहा हो। अगर अभी पता चला एक दो दिन पहले, तो एक दो दिन पहले अगर पता चला तो अचानक कैसे डेथ होगी। और उनका एक, अ, वो भी है, अ, कि, अ, उन्होंने शायद कहीं ये बोला है कि मैं एक आपको बहुत बड़ी न्यूज़ देने जा रही हूँ एक दो दिन पहले, कहीं उनका ट्विटर पे या कहीं पे ऐसी न्यूज़ है कि मैं आपको बहुत बड़ी कोई न्यूज़ देने जा रही हूँ। तो ये चीज़ें, और ये भी बताया जा रहा है उनके रिश्ते अपने हस्बैंड के साथ पर्सनल रिलेशनशिप में भी कोई बहुत अच्छे नहीं थे। तो कुल मिला के, और ये भी पता लगाया गया कि वो यूपी की कानपुर की रहने वाली थी और कानपुर में उनका इलाज चल रहा था। यार कानपुर में भी पता किया गया कैंसर हॉस्पिटल, जो वहाँ पे दो तीन कैंसर हॉस्पिटल है, वहाँ पे भी इस नाम से कोई इस तरह का बत्तीस साल की उम्र का कोई पेशेंट निकला नहीं है। तो कुल मिला के बहुत ही सस्पिशियस है ये सब चीज़ें, बहुत ही, अ, एक फाउल प्ले की स्मेल आ रही है नो डाउट। लेकिन अभी मैं एक मेडिकल बाबा को सुन रहा था कि जहाँ पे बताया था जी एक सर्वाइकल कैंसर की वैक्सीन को प्रमोट करने के लिए किया गया, क्योंकि एचपी वायरस का एसोसिएशन होता है, एचपी वायरस की एक वैक्सीन आती है जो कि सरकार भी बोल रही है कि हम फ्री में देंगे, कुछ ऐसा बजट में भी शायद आया था। और एक मेडिकल बाबा जो बहुत फेमस है मिस्टर कोई, अ, चौधरी करके, हाँ, बी, कोई बी आर एस करके, तो उनका एक वीडियो वायरल हो रहा है जी, ये तो वैक्सीन को प्रमोट करने के लिए, यार कोई वैक्सीन को प्रमोट करने के लिए इतना भद्दा गेम नहीं खेलेगा, इतना गंदा गेम कोई नहीं खेलेगा। मुझे नहीं लगता ये सच है। मुझे ऐसा लगता है कि कोई ना कोई, देखो अगर किसी को सर्वाइकल कैंसर पता चल जाए और एक दिन में डेथ हो जाए, तो एक तो ये हो सकता है कोई अननेचुरल डेथ हुई हो, कि आप अगर मुझे आज कैंसर पता चल जाए और मैं अपनी ज़िंदगी ख़त्म कर दूं ये सोच के कि मुझे नहीं जीना, तो ऐसा हो सकता है। लेकिन इस केस में क्या हुआ ये मुझे नहीं पता, लेकिन ये बात फैक्ट है कि कोई सर्वाइकल कैंसर का पेशेंट इस तरह से घूम नहीं सकता। मरने से दो दिन पहले पब्लिक अपीयरेंस कर रहा है, फोटो शूट अगर हो रहे हैं और सब चीज़ें ठीक हैं वो, तो ये भी पॉसिबल नहीं लगता। अगर सर्वाइकल कैंसर हुआ, डायग्नोस हुआ और डायग्नोस होते ही डेथ हो जाती है, तो ये अननेचुरल डेथ ज़्यादा लग रही है। अभी घर वाले सामने नहीं आए हैं, कोई सामने नहीं आया है, पूरी तरह से बातें पता नहीं है, लेकिन ये बात फैक्ट है कि कैंसर से कोई एक दिन में नहीं मरता है। और अगर इनको कैंसर पहले से पता था तो ये बहुत बड़े जिगरे वाली बात है। लेकिन उसमें क्या ट्रीटमेंट नहीं चल रहा था? अगर ट्रीटमेंट चल रहा था तो पेशेंट इस तरह से घूम नहीं सकता है, इत-, उतना उसके साइड इफेक्ट होते हैं कीमोथेरेपी के, रेडियोथेरेपी के। तो मुझे नहीं लगता है कि कुछ ना कुछ तो, आ, कहते हैं कि संदेह है, कुछ चीज़ें अगर वो इस दुनिया से जा चुकी हैं, हम प्रे करेंगे भगवान उनकी आत्मा को शांति दे। और सोशल मीडिया पे भद्दे भद्दे मजाक करना ये सब चीज़ें गलत हैं किसी के स्पेशली मरने के बाद। हाँ, इस पे बातें हो सकती हैं कि कारण डेथ का क्या रहा होगा, कॉज क्या रहा होगा। और ये बाबा भक्त जो इस तरह के बाबा हैं, मेडिकल बाबा बी आर एस टाइप के, जो ये बोल रहे हैं जी ये तो सिर्फ वैक्सीन को प्रमोट करने के लिए ये सब उड़ाया गया है और ये सब मतलब वो जिंदा है, इसका मतलब यार इतना भद्दा मजाक कोई नहीं करेगा, मुझे नहीं लगता कि। और ये मजाक अगर ऐसा कोई करता है तो ये पनिशेबल हो सकता है, लीगल एक्शन लिए जा सकते हैं इसके ऊपर बड़े बड़े, लेकिन मुझे नहीं लगता है क्योंकि घर वाले आके अगर डेथ की कंफर्मेशन कर रहे हैं, हाँ रीज़न कुछ और होगा ऐसा मुझे लगता है। सर्वाइकल कैंसर से एक दिन में डेथ हो जाना ऑलमोस्ट नामुमकिन है दोस्त, नामुमकिन है। लेकिन अगर वो चली गई है इस दुनिया से, आप सिर्फ उनके लिए प्रे करें। वो कैसे भी इंसान रही हों, उनके खुद पर्सनल शौक कैसे रहे हों, वो ड्रिंक करती थी, स्मोक करती थी, मेरा उनसे कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। सिर्फ ये है कि जो टॉपिक था आज का कि ये हाँ इसमें कुछ डाउट लग रहा है, डेथ का कारण अभी मुझे भी क्लियर नहीं है। जो मुझे लगता था एज ए डॉक्टर होने के नाते वो मैंने आपको बता दिया कि कैंसर का पेशेंट एक दिन में नहीं जाता और अगर ट्रीटमेंट होता है तो उसके साइड इफ़ेक्ट की वजह से वो घर से भी निकल नहीं सकता है। थैंक यू वेरी मच, शुक्रिया।